अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स हमारा आज का टॉपिक है application of lenses. स्टूडेंट्स हम जो एप्लीकेशन अभी डिस्कस करने जा रहे हैं that is photograph enlarger. Students photograph किसको कहते हैं? किसी भी ऑब्जेक्ट की जो ऑप्टिकल अपीयरेंस होती है उसको हम फोटोग्राफ कहते हैं। यानी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट का ऑप्टिकल इमेज लेते हैं, this is known as photograph. Enlarger means कि अगर हमें उस इमेज का लार्ज साइज चाहिए होता है as compare to object, this is known as enlarger. Combinedly अगर मैं इसको रीड करूं तो पता चलता है कि photograph enlarger वो टेक्निक है जिसकी हेल्प से हम एक ऑब्जेक्ट के साइज से भी बड़ा इमेज हासिल कर सकते हैं। तो उस ऑब्जेक्ट के साइज से जो बड़ा इमेज हासिल किया जाता है that is we can obtain by the help of lenses. और उसके अंदर जो लेंस यूज किए जाते हैं that is convex lens and plano convex lens, यानी कंडेंसर लेंस यूज़ किए जाते हैं और uh, हमारे पास कन्वेक्स लेंस का भी इस्तेमाल किया जाता है। और photograph enlarger की uh, बहुत सारी यूजेज हमारे डेली लाइफ में पाई जाती है। जो घर में हम बड़ी बड़ी पिक्चर्स लगाते हैं, लार्ज साइज़ की पिक्चर्स लगाते हैं, वो भी photograph enlarger की हेल्प से ऑब्टेन की जाती है by the use of lenses. Okay students, इससे पहले हमने एप्लीकेशन स्टडी की थी स्लाइड प्रोजेक्टर की और अब हम स्टडी कर रहे हैं photograph enlarger. जो वर्किंग प्रिंसिपल है स्टूडेंट्स स्लाइड प्रोजेक्टर और photograph enlarger का, वो ऑलमोस्ट सेम है, सिर्फ कंपेरेटिवली एक डिफरेंस है कि हम स्लाइड प्रोजेक्टर के अंदर कनकेव मिरर का इस्तेमाल करते हैं, जबकि photograph enlarger के अंदर हम कनकेव मिरर का इस्तेमाल नहीं करते। Photograph enlarger and slide projectors को, स्लाइड प्रोजेक्टर की जो कंपेरेटिव स्लाइड प्रोजेक्टर के अंदर होता क्या है कि हमने जो लाइट सोर्स लगाया होता है स्टूडेंट्स, उसमें से जो different light rays originate emit हो रही होती हैं, निकल रही होती है, उसके रास्ते में हमने एक कनकेव मिरर लगा देते हैं। कनकेव मिरर इन तमाम लाइट रेस को वापस रिफ्लेक्ट करता है। ओके, कनकेव मिरर से टकराने के बाद जितनी भी लाइट रेस हैं सारी की सारी वापस रिफ्लेक्ट करती हैं उसे फॉल करने के बाद। ये तो स्लाइड प्रोजेक्टर है, लेकिन जो हमारे पास सेकंड जो photograph enlarger है, photograph enlarger के अंदर होता क्या है कि हम ऐसा मटेरियल यूज़ करते हैं। सारे की सारी वर्किंग हम मटेरियल के अंदर करते हैं। That's why जो लाइट सोर्स होता है, लाइट बल्ब होता है, उसके रास्ते में हमें किसी तरह का कनकेव मिरर रखने की ज़रूरत नहीं है। उसमें से जितनी लाइट रेज निकल रही होती हैं वो ऑटोमेटिकली इस मटेरियल की वजह से रिफ्लेक्ट बैक कर जाती हैं और ऑब्जेक्ट पे फॉल करती हैं। ओके, यहाँ तो हम किसी एक्सटर्नल मटेरियल की त-, से कवरिंग नहीं करते। दैट्स वाई स्लाइड प्रोजेक्टर के अंदर हमें कनकेव मिरर की ज़रूरत पड़ती है ताकि हम इन लाइट रेज को रोक सकें और रिफ्लेक्ट बैक करवा सकें ऑब्जेक्ट पे फॉल करवाने के लिए। इस ऑब्जेक्ट पे फॉल करवाने के लिए हम कनकेव मिरर का इस्तेमाल करते हैं। जबकि स्लाइड, अ, जो Photograph Enlarger है उसके अंदर स्टूडेंट्स हम एक्सटर्नल मटेरियल, अ, से कवर कर देते हैं इसको थ्रू आउट। जितना मैकेनिज्म है इस मटेरियल के, इस मटेरियल के अंदर हो रहा होता है। ओके, और यहाँ हमने एक प्रोजेक्शन लेंस लगाया होता है, कन्वेक्स लेंस। तो इस मटेरियल के अंदर सारा फिनोमेना हो रहा होता है। दैट्स वाई हम कनकेव मिरर का इस्तेमाल नहीं करते। और सारा का सारा जो वर्किंग प्रिंसिपल है Photograph Enlarger का, वो स्टूडेंट्स, अ, कन्वेक्स, अ, स्लाइड प्रोजेक्टर की तरह ही है। इसमें भी कन्वेक्स लेंस यूज होता है, इसमें भी कन्वेक्स लेंस यूज होता है। सो फाइनली अब हम स्टार्ट कर लेते हैं वर्किंग। Photograph Enlarger कैसे वर्क करता है। इसके वर्क करने से पहले हम वो कंपोनेंट लिख लेते हैं जो हमें, अ, यूज़ किए जाते हैं Photograph Enlarger के अंदर। फर्स्ट कंपोनेंट, अ, स्टूडेंट जो यूज़ होता है that is light bulb. Light bulb की क्या फंक्शनिंग है, यानी हम ये जो लाइट सोर्स यूज़ करते हैं इसकी क्या फंक्शनिंग है, इसमें से लाइट रेज एमिट हो रही होती हैं। लाजमी सी बात है कि अगर हमने ऑब्जेक्ट का इमेज बनाना है तो हमें उस पर लाइट फॉल करवानी होती है, तो लाइट फॉल करवाने के लिए हमें लाइट बल्ब की ज़रूरत पड़ती है। सेकेंडली स्टूडेंट्स हमें, अ, जो कंपोनेंट चाहिए होता है Photograph Enlarger के अंदर, that is condenser lens. Condenser lens. Students condenser lens हमारे पास किस टाइप के लेंस होते हैं? ये हमारे पास प्लेनो कन्वेक्स लेंस होते हैं, लाइक that. तो कंडेंसर लेंस को हम प्लेनो कन्वेक्स लेंस भी कहते हैं।
इनका जो यूज़ है Photograph Enlarger के अंदर या स्लाइड प्रोजेक्टर के अंदर ये होता है कि जब लाइट सोर्स में से, इस लाइट बल्ब में से लाइट इन पे फॉल करती है, लाइट फॉल करने के बाद ये तमाम लाइट रेज को पैरेलल बीम बना के यहाँ जो ऑब्जेक्ट पड़ा होता है इसके ऊपर फॉल करते हैं। ऐसे पैरेलल बीम बना के डिफरेंट पोर्शन से इसके ऊपर फॉल करते हैं लाइट रेज को। तो कंडेंसर लेंस हमारे पास प्लेनो कन्वेक्स लेंस कहलाते हैं, क्योंकि इसकी ये आप देख सकते हैं ये वाली जो सरफेस है, ए सरफेस मैं इसको कह देता हूँ, इसको बी सरफेस कह देता हूँ। इसकी ए सरफेस प्लेन होती है और इसकी बी सरफेस जो है वो आउटर साइड पे बैंड भी होती है। That's why ये प्लेनो कन्वेक्स लेंस कहलाए कहलाए जाते हैं। ओके, तो ये parallel beam of light rays को आफ्टर रिफ्रैक्शन के बाद parallel beam of light rays इनमें से निकलती है एंड then slide के ऊपर, फिल्म के ऊपर या ऑब्जेक्ट के ऊपर फॉल करती है। जो थर्ड ऑब्जेक्ट हम यूज करते हैं स्टूडेंट्स Photograph Enlarger के अंदर, that is film. Okay, हमारे पास फिल्म होता है जिसको आप ऑब्जेक्ट भी कह सकते हैं। फोर्थ वन is, यानी यहाँ पे स्लाइड प्रोजेक्टर के अंदर या Photograph Enlarger के अंदर ये आपके पास ऑब्जेक्ट होता है जो स्लाइड होती है या फिर फिल्म होती है। This one is object. Similarly the fourth one is projection lens. Projection lens student, जैसा कि नाम से जाहिर है प्रोजेक्शन लेंस, यानी प्रोजेक्शन लेंस कौन सा लेंस होता है? ये डबल कन्वेक्स लेंस होता है, डबल कन्वेक्स लेंस लगाया जाता है। डबल कन्वेक्स लेंस की टर्मिनोलॉजी की हेल्प से हम एक ऑप्टिकल अपीयरेंस का लार्ज इमेज हासिल कर लेते हैं इस कन्वेक्स लेंस की हेल्प से, क्योंकि ऑलरेडी आप इमेज लोकेशन पढ़ चुके हैं कि जब इमेज ऑब्जेक्ट को डिफरेंट पोजीशन पे हम रखते थे तो हमें ऑब्जेक्ट का डिफरेंट इमेज मिलता था, sometime large, sometime equal to the size of the object, sometime smaller than the size of object. Depend करता था कि हम कन्वेक्स मिरर से ऑब्जेक्ट जो है किस पोजीशन पे रखते थे तो हमें उसके डिफरेंट इमेजेस मिलते हैं। कन्वेक्स प्रोजेक्शन लेंस से लाइट पास होने के बाद हम एक स्क्रीन लगाते हैं जिस पे हमें इस फिल्म का, इस सब्जेक्ट का इमेज मिलता है स्टूडेंट्स।
फाइनली इसकी डायग्राम पे वर्क करने से पहले मैं आपको दोबारा से रिव्यू दे देता हूँ स्टूडेंट्स के कन्वेक्स लेंस को यूज़ करते हुए हम क्या क्या कौन कौन से पोजीशन पे ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो हमें कैसा इमेज ऑब्टेन होता है। स्टूडेंट्स, हम जब कन्वेक्स लेंस को यूज़ करते हुए ऑब्जेक्ट को बियॉन्ड टू एफ रखते हैं, then keep in mind अब बियॉन्ड टू एफ जब ऑब्जेक्ट को रखा जाता है तो इमेज जो है वो स्मॉल होता है, इमेज इज स्मॉल। देखें इमेज क्यों स्मॉल होता है, आप अगर देखें कैमरा के अंदर भी हम पढ़ चुके हैं कि हमें ऑब्जेक्ट को बियॉन्ड टू एफ रखना पड़ता है ताकि उस ऑब्जेक्ट का स्टूडेंट्स हमें एक स्मॉल इमेज मिल सके। आप देखते हैं कि ह्यूमन बीइंग जब हम कैमरे के अंदर खड़े होते हैं, कैमरे की से तस्वीर लेते हैं तो आप देखते हैं कि हमारी हाइट कितनी ज़्यादा होती है, हम, हम हमारा साइज़ कितना ज़्यादा होता है, जबकि हमारा जो इमेज है वो कितना स्मॉल बनता है। सिमिलरली नंबर टू पे आप देखें बिटवीन एफ एंड टू एफ पे जब हम ऑब्जेक्ट को रखते हैं, in that case image large बनता है, इमेज इज लार्ज, एंड जब हम टू एफ पे रखते हैं तो हमें इक्वल इमेज बनता है, मिलता है इक्वल इमेज। ये तो थी डिफरेंट लोकेशन पे ऑब्जेक्ट को रखने का। जब हम डिफरेंट लोकेशन पे ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो हमें कन्वेक्स लेंस का यूज़ करते हुए इमेज का ये रिजल्ट मिलता है। तो स्टूडेंट्स, हमें चूंकि Photograph Enlarger पे काम कर रहे हैं तो हमें क्या करना है, ये जो फिल्म है यानी ये जो ऑब्जेक्ट है इसको स्टूडेंट्स एफ एंड टू एफ के बीच में प्लेस करना पड़ेगा ताकि हमें उस फिल्म का या उस सब्जेक्ट का एनलार्ज इमेज मिल सके। यही तो कन्वेक्स लेंस की टर्मिनोलॉजी है, मैकेनिज्म है कि हम डिफरेंट लोकेशंस पे ऑब्जेक्ट को रख के अपना डिज़ायर इमेज हासिल कर सकते हैं, but we have to follow the complete rules for image formation. तो आप जब भी एफ एंड टू एफ के दरमियान ऑब्जेक्ट को प्लेस करेंगे आपको ऑब्जेक्ट का एक लार्ज इमेज मिलेगा। सो स्टूडेंट्स, फाइनली हम इस पे अब डायग्राम पे वर्क कर लेते हैं कि कैसे हमें एक लार्ज इमेज मिलता है। सबसे पहले स्टूडेंट्स एक लाइट बल्ब की हमें ज़रूरत है।
This is a light bulb. Okay, light bulb में से डिफरेंट लाइट रेज एमिट करेंगी and different light rays emit होने के बाद फॉल करेंगे स्टूडेंट्स कंडेंसर लेंस के ऊपर। Okay, light ray will fall into the condenser lens. So condenser lens की क्या स्टूडेंट्स फंक्शनिंग है? कंडेंसर लेंस जो है, मैंने जैसे आपको पहले बताया कि चूंकि ये भी ग्लास का बना होता है, ये भी ग्लास का बना होता है, इन दोनों को हम ऐसे अपीयर करवाते हैं कि ये दोनों एक दूसरे के साथ इतने क्लोज्ड, इतने जुड़े हुए हैं कि लाइट रे जब फर्स्ट प्लानो कन्वेक्स लेंस पे फॉल करती है तो दूसरे प्लानो कन्वेक्स लेंस के अंदर भी लाइट की जो डायरेक्शन है वो सेम रहे, लाइट रे इतना बैंड ना करे, ये नहीं लाइट को ऐसे अपीयर हो रही हो कि मीडियम सेम है, मीडियम चेंज नहीं हो रहा। तो चूंकि जब मीडियम चेंज होता है, you know well, पर लाइट रे जो है वो अपने डायरेक्शन से, अपने पाथ से डिविएट कर जाती है, बैंड कर जाती है। दैट्स वाई हम इस पे, इससे जो लाइट रे आ रही है यहाँ से पास आउट करने के बाद स्ट्रेट लेकर जाते हैं। सिमिलरली यहाँ से पास होने के बाद यहाँ स्ट्रेट आ जाती है। यहाँ स्ट्रेट पैरेलल बीम बना के कंडेंसर लेंस से हम एक पैरेलल बीम बनाते हैं और पैरेलल बीम बनाने के बाद ये जो हमारे पास फिल्म होता है यानी ऑब्जेक्ट, ओके, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर ये पैरेलल बीम फॉल करवाते हैं स्टूडेंट्स। कंप्लीटली एक ऐसे जितने भी लाइट रे आती हैं, ऐसे जितनी लाइट रे आती हैं पैरेलल बीम बन के ये इस कंडेंसर लेंस के ऊपर फॉल करती हैं। तो कंडेंसर लेंस की फंक्शनिंग ये है कि हम पैरेलल बीम बना के इस, इस फिल्म के यानी सब्जेक्ट के तमाम पोर्शंस को ब्राइट करते हैं। हर हर जगह पे जब लाइट रे फॉल करेगी, पड़ेगी तो इसके तमाम पोर्शन ब्राइट होंगे। इन तमाम पोर्शन जब ब्राइट होंगे देन हमें इसकी जो ऑप्टिकल अपीयरेंस या इमेज जो स्क्रीन पे पड़ेगा वो well furnish, well magnified image बनेगा। ओके, सो अब हम इस ऑब्जेक्ट के और स्क्रीन के आगे एक प्रोजेक्शन लेंस लगा देंगे जिसको हम कहते हैं कन्वेक्स लेंस।
स्टूडेंट्स, इसको हम क्या कहते हैं? Convex lens. याद रहे आपको, इस पूरे मटेरियल को हमने कवर किया होता है। ओके, पूरा मटेरियल कवर होता है जस्ट लाइक दिस, और सारा मैकेनिज्म इस एक्सटर्नल मटेरियल के अंदर हो रहा होता है, इसलिए हमें किसी कनकेव मिरर की ज़रूरत नहीं पड़ती लाइट रेज को वापस रिफ्रैक्ट करवाने के लिए, क्योंकि ये कवर हुआ हुआ है, कवरिंग बॉक्स है, कवरिंग मटेरियल है। जब जब लाइट रे इसके बाउंड्री से इस पे फॉल करेगी, वापस रिफ्लेक्ट करेगी स्टूडेंट्स। ओके, सो ये एक प्रोजेक्शन लेंस लगा हुआ है जिसको मैं ब्लैक से हाईलाइट कर देता हूँ। ये इसका ऑप्टिकल सेंटर है। ओके, एंड इसके आगे स्टूडेंट्स हमने एक स्क्रीन लगा रखी है। अब होता क्या है कि जो रूल्स ऑफ लाइट रे के बारे में हमने पढ़ा था, ये ऑप्टिकल सेंटर है एंड स्टूडेंट्स ये हमारे पास प्रिंसिपल एक्सिस है। प्रिंसिपल एक्सिस वो लाइन है जो ऑप्टिकल सेंटर से पास करती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो स्लाइड है ये कहाँ रखना है, वो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि Photograph Enlarger, चूँकि हमें लार्ज इमेज चाहिए, तो हमें जब लार्ज इमेज चाहिए होता है तो ऑब्जेक्ट को हम कहाँ रखते हैं? एफ एंड टू एफ के दरमियान। तो स्टूडेंट्स ये हमारा प्राइमरी फोकल पॉइंट है और ये हमारा सेकेंडरी फोकल पॉइंट कहलाएगा। यानी अगर हम लाइट को यहाँ फॉल करवाते हैं तो इमेज यहाँ बनेगा, लाइट को यहाँ फॉल करवाते हैं तो इमेज यहाँ बनेगा। ये डबल कन्वेक्स लेंस है, हम दोनों साइड पे ऑब्जेक्ट की ऑप्टिकल अपीयरेंस हासिल कर सकते हैं, इमेज हासिल किया जा सकता है। दैट्स वाई दोनों साइड पे इसका जो फोकल पॉइंट है वो लाई करेगा। सो फर्स्ट लाइट रे स्टूडेंट्स आती है और parallel to the principal axis pass करती है। ओके, इसमें से parallel to the principal axis first light ray आएगी। एंड हम पढ़ चुके हैं कि after refraction it will pass through the focal point and second light ray आती है और ऑप्टिकल सेंटर से पास होते हुए यहाँ आके मीट कर जाएगी। इसी तरह स्टूडेंट्स ये सेकेंड लाइट रे आएगी parallel to the principal axis and after refraction it will pass through the focal point. Okay, and similarly second light ray will pass through optical center and remain unchanged and pass through this optical center.
तो आप देख सकते हैं कि हमें इस स्क्रीन के ऊपर ये जो इस तरह की डिफरेंट लाइट रे ऊपर से फॉल करेंगी यहाँ भी, और एक हमें एक लार्ज इमेज बनेगा। ओके, लुक एट दैट, हमें यहाँ पे एक एनलार्ज इमेज बनता हुआ दिखाई देगा इस स्लाइड का, इस ऑब्जेक्ट का। ओके, सो स्टूडेंट्स, ये था वर्किंग मैकेनिज्म photograph enlarger का, जिसमें हमने एक लाइट बल्ब को इस्तेमाल किया। ये हमारे पास लाइट बल्ब है। लाइट बल्ब का मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि ये लाइट रेस को एमिट करवाते हैं हम जब लाइट रेस, तो उसके लिए हम लाइट बल्ब का इस्तेमाल करते हैं। ये दो हमारे पास क्या है, ये दो कंडेंसर लेंस हैं, both are condenser lens. Okay, condenser lens की फंक्शनिंग ये है कि जब लाइट रे इसको हम ऐसा अपीयर करवाते हैं, इतना करीब रखते हैं कि ये लाइट रे सेम मीडियम की तरह अपीयर होती है कि सेम मीडियम में लाइट रे जा रही है। दैट्स वाई लाइट रे को हम एक पैरेलल बीम बना के पैरेलल इस स्लाइड या इस फिल्म के ऊपर, इस सब्जेक्ट के ऊपर फॉल करवाते हैं और इसके तमाम पोर्शन को ब्राइट करते हैं, इल्यूमिनेशन, इल्यूमिनेट करते हैं, रोशन करते हैं। उसके लिए हम कंडेंसर लेंस का इस्तेमाल करते हैं। आपको पता है जब मीडियम सेम रहेगा, यानी ऐसे अपीयर होगी कि कंडेंस होके अपीयर होगी, तो लाइट रे ने बेंड नहीं करना बल्कि स्ट्रेट पास आउट कर जाना है। ओके, तो ये हमारे पास फिल्म है। सिमिलरली तो फर्स्ट लाइट रे, ये जो फर्स्ट लाइट रे आती है that is parallel to the principal axis and after refraction it will pass through the focal point of this convex lens, and second light ray will go through optical center and remain unchanged, and it will pass straight through this optical center and meet here. Similarly, a lot of light rays will be come from this subject because these all light ray fall on this slide, and after passing through this slide it will pass through this, uh, convex lens and the image will form on this screen. Okay, and this image will be enlarged image is compared to the size of object. So this is the working mechanism of, uh, photograph enlarger that is much similar to the slide projector. That's a one minor difference, uh, between slide projector and photograph enlarger. That's a concave mirror. Okay, that I have already discussed with you. Students, uh, stay with conceptual physics, uh, lecture for next videos. That will be about simple microscope. Thanks for watching.